हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि coon, C W N coon, coon का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों एक तरह का एक जानवर होता है, रकून भी इसे बोलते हैं, या भालू जैसा पशु, हपसी, मक्कार या धूर्त। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ कि रकून, भालू जैसा पशु, हपसी, मक्कार या धूर्त, इन सभी का मतलब होता है coon, C W N coon. तो चलिए कून वर्ड का कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग देख लेते हैं, समझ लेते हैं। जैसे एक सेंटेंस हमारा दिया हुआ है कि she is try tired of hunting the same old coon. तो कहने का अर्थ हुआ कि वह उसी पुराने कून का शिकार करते करते थक गई है, वह उसी पुराने कून का शिकार करते करते थक गई है। तो दोस्तों हम लोग सीख चुके हैं, जान चुके हैं, समझ चुके हैं कि कून का मतलब होता है रकून, जो कि एक भालू जैसा एक पशु होता है, जानवर होता है, या इसका मतलब हपसी भी होता है, मक्कार या धूर्त भी इसका मतलब होता है।
तो इसी तरह के डेली नए नए वर्ड सीखने के लिए, जाने के लिए अभी लाइक और सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, ताकि आप यहाँ डेली नए नए इंटरेस्टिंग वर्ड हमेशा सीख सकें, क्योंकि हमारे चैनल पर प्रतिदिन नए नए इंग्लिश वर्ड से रिलेटेड वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं, जिसे देख के और सीख के आप अपने अंग्रेजी को और बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।